इस्राइल ने एक अप्रेल दो हजार चौबिस को सीरिया की राजधानी दश्मिक में इरानी दूतवास पर एस्ट्रैक कर इरानी सेना के लेपनान और सीरिया के लिए वरिश्च कमांडर ब्रिगेडियर जनरल मुहम्मद रैजा जाहेदी और उनके डिप्टी मुहम्मद हाद इसी रहीमी समेट साथ अधिकारियों की हत्या करके इरान को एक बड़ा जखन देने का काम किया इन शिकास गतान हे लोगे भी दोवाया जिसके बाद से ही पूरा इरानी टॉप ब्रास तम तमाया हुआ है और इस्राइल को इस हमले के भयानक अंजाम भुगतने की चेतावन भी देती है जिसके बाद से ही इसराइल के प्रधानमंत्री नितन्याहु अपने घर और दूसरे देशों में इसराइली दुतावासों की सुरक्षा को चाक चौबंद करने में लगे हुए हैं घर की सुरक्षा के लिए इसराइल ने अपने एर डिफेंसेज को और मजबूत किया है और साथ ही अपने रिजर्फ सोलजर्स की छुट्टिया कैंसल करके उन सब को ड्यूटी पर वापस बुला लिया है नितन्याहु को कही न कहीं ये लगता है कि इरान इसराइल के साथ सीधे युद्ध से बचने के लिए उसके किसी दूतावास को निशाना बना सकता ह इसराइली मीडिया के अनुसार भी विदेशों में सेवारत राजनेकों ने चिन्ता जताई है कि उनके दूतावासों को इरान अपना निशाना बना सकता है The Jerusalem Post की एक रिपोर्ट के अनुसार इरान और उसके प्रतिनिध्यों की ओर से दी जा रही धमक्यों के कारण 28 इसराइली दूतावासों और वानिजिक दूतावासों को अस्थाई रूप से बंद कर दिया गया है सीरिया पर इरानी दूतावास पर इसराइली हमले के बाद आई रिपोर्ट में इसराइली राजनिकों पर इरानी हमले की बढ़ती धमक्यों के बाद दुनिया भर में इसराइली दूतावासों को हाई अलर्ट पर रखा गया है इसके अतिरिक कुछ राजदूतों से अनुरोद किया गया है कि वे अपनी सुरक्षा के डर से सारवजनिक कारिकरमों में ना जाएं हालकि इसराइली विदेश मंत्राले ने मीडिया में आई उन खबरों का खंडन किया है कि इरान की ओर से जवाबी कारवाई की धमकियों के बीच येरुशलम दुनिया भर में अपने दूतावासों को बद कर रहा है आपको यहां ये भी बताते चले कि इसराइल ने इरानी दूतावास पर हमले की अभी तक जिम्मेदारी नहीं ली है जिसमें सीरिया में इरान के शीर्स इसलामिक रिविलुशनरी गाड कॉप्स के साथ साथ उनके डिप्टी और अन्य पांच आयार जीसी अधिकारी मारे गए थे तेहरान ने इसराइल को दोशी ठहराया है और साथ ही बतला लेने की कसम भी खाई है तेहरान ने जुए है